हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का teaching goals के इस लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। उम्मीद करती हूँ सभी लोग अच्छे होंगे। सो, एक और वैकेंसी अपडेट मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ और ये आपका अगेन APS के अंदर है, दिल्ली के अंदर है। और जब आप इस साइट को ओपन करेंगे तो आपको सारी डिटेल फ्रंट पेज पर ही मिल जाएगी। इसका जो शॉर्ट एडवर्टाइजमेंट है वो भी और जो डिटेल में चीज़ें दी गई हैं वो भी। तो जो पोस्ट है आप अपनी पोस्ट देख सकते हो, PGT, tgt और PRT सभी के अंदर आपकी वैकेंसीज जो है रिलीज़ हुई है। आप रेस्पेक्टिव सब्जेक्ट्स पे देख सकते हो। मैक्सिमम सभी सब्जेक्ट्स के अंदर है। यहाँ पर PGT के अंदर physical education, history, political science है, psychology, home science, painting, English, chemistry और फिजिक्स है। TGT के अंदर इंग्लिश है, मैथमेटिक्स है, साइंस है, counsellor, Hindi, social science, Sanskrit, special educator है और PRT के लिए भी आपका जो है आपको लगभग सारी पोस्टें यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो ये जब आप APS Shankar vihar जब आप टाइप करेंगे तो आपको यहाँ पर गूगल में सबसे ऊपर ही आपको आ जाएगा। और साइट को जब आप ओपन करते हो तो फ्रंट में ही बिल्कुल जो फर्स्ट इंटरफेस आपको ओपन होता है वो आपका एडवर्टाइजमेंट का ही ओपन होता है। 9 जनवरी को ये पब्लिश हुआ है, जिसके अंदर आपको शॉर्ट में बताया गया है, डिटेल में भी चीज़ें हैं यहाँ पर। जब आप नीचे जाएंगे तो ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये आपके इंस्ट्रक्शंस वगैरह है और आपको कौन सा फॉर्म फिलअप करके भेजना है वो आपका ये एप्लीकेशन फॉर्म है। तो मैं सारी चीज़ें आपको ओपन करके दिखा दूंगी ताकि आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा और मैं इस साइट का डायरेक्ट लिंक भी आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर दूंगी। इसमें एक अच्छी बात यह है कि हर APS स्कूल की रिक्वायरमेंट होती है। कुछ कहते हैं कि आप भाई बाई हैंड या फिर पोस्ट से हमें ये फॉर्म डालिए, लेकिन इन्होंने कहा है कि आप ऑनलाइन भी डाल सकते हो। तो जैसे मैंने आपको नीचे यहाँ पर दिखाया था, ये आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है, इस पर आपने क्लिक करना है और उसके बाद आपको हंड्रेड रुपीज़ का यहाँ पर एक तरीके से आपको पे करना, ऑनलाइन पेमेंट ये मांगेंगे आपसे। और उन्नीस जनवरी आपकी लास्ट डेट है, दोपहर के दो बजे तक आप अपने इस फॉर्म को भर सकते हैं। ठीक है, तो मैं एक बार यहाँ पर आपको जा करके दिखा देती हूँ। ये आपका, आपका एप्लीकेशन फॉर्म है और ये इंस्ट्रक्शंस है। तो एप्लीकेशन फॉर्म भरने से पहले आपको इंस्ट्रक्शंस ज़रूर चेक कर लेनी चाहिए हैं। तो पहले अपना इंस्ट्रक्शंस वगैरह देख लेते हैं। मैंने ऑलरेडी इसको डाउनलोड किया है तो मैं इसको यहाँ पर ओपन कर लेती हूँ। तो vacancies in army public school Delhi के अंदर है और जो है आप सभी को पता है APS के जो स्कूल्स होते हैं वो अच्छे होते हैं और सैलरी स्ट्रक्चर भी आपको अच्छा प्रोवाइड करती है। तो आपको यहाँ पर ऑनलाइन अप्लाई करना है। आप सिंपली इस फॉर्म को जब आप ओपन करेंगे तो आप इस लिंक पर भी डायरेक्टली आप चेकआउट कर सकते हैं। ठीक है, बाकी जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो भी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी। आपको करना ऑनलाइन ही है। इसके लिए आपको कोई भी जो आपका स्कूल टेट है और एस सी टेट है वो आपके लिए मैंडेटरी है। ठीक है, अगर आपको कोई भी स्टेट टेट है वो भी चलेगा और सी टेट यहाँ पर आपके लिए क्या है, मैंडेटरी है। क्वालिफिकेशन में PGT की अगर बात करें तो PG ऑब्वियसली बात है कि आपको फिफ्टीन परसेंट मार्क्स के साथ चाहिए है और बीएड आपने पचास परसेंट मार्क्स का कर रखी हो। साथ ही TGT में भी आपका ग्रेजुएशन हो बीएड के साथ मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स और in case of less than fifty percent in graduation but candidate has qualified in PG in the same subject and scored minimum fee. अगर आपके पास ग्रेजुएशन में पचास परसेंट मार्क्स नहीं है, अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखा और उसमें अगर आपको पचास परसेंट मार्क्स स्कोर है सेम सब्जेक्ट में, ठीक है, सेम सब्जेक्ट में, तो फिर आप यहाँ पर TGT के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। PRT के लिए भी यहाँ पर डिप्लोमा वगैरह की बात करी गई है, तो आप ये यहाँ पर चेक कर सकते हो। PRT का कंप्यूटर टीचर का है, बीसीए हो, ग्रेजुएशन हो कंप्यूटर साइंस में, या फिर बी बी हो टेक कंप्यूटर साइंस हो, आईटी हो, तो आप अपना ये अपने लेवल पर कंप्यूटर टीचर्स के लिए भी चेक कर लीजिएगा। और एज की बात करी गई है, एज आप कैलकुलेट करेंगे एक अप्रैल 2024 से, सैलरी एज पर APS नॉर्म्स के अकॉर्डिंग होगी। लास्ट डेट 19 जनवरी रखा गया और एक्सपीरियंस का भी सेम है जो हमेशा APS के अंदर होता है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ पे करना और ऑनलाइन आपने अप्लाई करना है और इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाता है। और इंटरव्यू के लिए भी उनको बुलाया जाता है जिसने ऑनलाइन स्कोर कार्ड अगर आपके पास है उसकी बात करी गई, जो आप अगर आपके पास ओ एस टी है, जो ऑनलाइन स्कोर कार्ड APS के ए डब्ल्यू एस का फॉर्म निकलता है और फिर आपको ओ एस टी कार्ड मिलता है, अगर आपने उसको पास कर रखा है तो वो लोग यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट को बुलाया जाएगा इंटरव्यू के लिए 6 फरवरी 2024 तक यहाँ पर आपको कॉल करा जाएगा और जो भी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट होंगे वो यहाँ पर मैसेज या मेल के थ्रू आपको यहाँ पर पूरी तरीके से बता दिया जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं आपके लिए। और applications are invited from experienced अगर है तो आप यहाँ पर अप्लाई करें। Qualified candidates are for various contract contractual post of teachers in army public school located in Delhi. Details of vacancy in the application form are attached for your preference. ये आप इस पर भी डायरेक्टली क्लिक कर सकते हो, ये जो आपको लिंक यहाँ पर प्रोवाइड कर रखा है इस पर आप डायरेक्टली क्लिक कर, जो है लिंक क्लिक कर सकते हैं। तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका ये एक ऐसा फॉर्म जो है ओपन हो जाएगा जिसको आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं, ठीक है। ये देखो एप्लीकेशन फॉर्म में आप क्या यहाँ पर डायरेक्टली इसको ऐसे, जैसे मैंने यहाँ पर उस लिंक पर अप्लाई करा था तो आपको ये सारी चीज़ें यहाँ पर फिल करके आप जो है अपना ऑनलाइन यहाँ पर भेज सकते हैं, ठीक है। Have you cleared C S B, C S B वही है आपका जो आपका ऑनलाइन जो स्कोर कार्ड होता है जब आप ई डब्ल्यू एस का एग्ज़ाम देते हैं, ठीक है। तो आप ये सारी चीज़ें यहाँ पर भरेंगे और अगर आपके पास नहीं है तो भी APS वाले छूट देते हैं। अगर आपने वो एग्ज़ाम नहीं दिया हुआ है तो भी आप ज्वाइनमेंट के दो साल के अंदर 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 आपको उसे क्लियर करना होता है, ठीक है। तो ये पूरा फॉर्म है जिसे आप फिल कर लेंगे तो मैं आपको वो लिंक प्रोवाइड कर दूंगी जो एप्लीकेशन वाला, आप उस पर डायरेक्टली क्लिक करिएगा और आप इस पेज पर आ जाएंगे। इस वीडियो में इतना ही है। उम्मीद करती हूँ आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। जरूर लाइक करें, शेयर करें सभी के साथ, ताकि जितने भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है एटलीस्ट वो यहाँ पर अप्लाई कर पाएँ। और चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज़ ना भूलें। सारी चीज़ें आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks for watching me.